पिछले दिनों जिस तरीके से नहर में बस गिरी, चौवन लोगों की मौत हुई। वजह मानी गई थी छुहिया पहाड़ी पर ट्रैफिक के जाम को लेकर। वहाँ पर अब क्या इंतज़ाम किए जा रहे हैं, इसको जानने के लिए हम रीवा के संभागीय कमिश्नर जैन साहब के पास पहुँच गए हैं। हम आपसे ही जानेंगे आज से वहाँ पर किस तरीके के इंतज़ाम किए जा रहे हैं जिससे ये भविष्य में इस तरीके की कोई भी दुर्घटनाएँ ना हो। सड़कों को लेकर क्या इंतज़ाम करने की प्लानिंग है? सर, क्या इंतज़ाम करने की प्लानिंग है?
हाँ देखिए, छुहिया घाटी क्षतिग्रस्त थी और वहाँ पर चढ़ाई होने के कारण और कर्व होने के कारण वाहनों के आवागमन में समस्या होती थी। इसके अलावा वहाँ सिंगरौली से हैवी वाहन आते हैं, इंडस्ट्रियल ट्रैफिक है, उसकी वजह से भी समस्या आती थी। इसको संज्ञान में लेकर रोड की मरम्मत का कार्य आज से प्रारंभ हो गया है और वहाँ दोनों तरफ हमने चेक पोस्ट लगाए हुए हैं और हैवी जो ट्रैफिक है वो अगले दस दिन के लिए रोक दिया गया है और अगले दस से पंद्रह दिन में हम पूरी रोड की मरम्मत कर लेंगे। जहाँ पर भी रोड क्षतिग्रस्त है उसको पूरी तरह से ट्रैफिक, हैवी ट्रैफिक के चलने योग्य बना देंगे और जहाँ चौड़ाई की ज़रूरत है वहाँ रोड चौड़ी करने का कार्य प्रारंभ होगा। फिलहाल दस दिन तक हमारे फोर व्हीलर बसें ये चलेंगी, केवल हैवी ट्रैफिक हमने दस दिन के लिए रोका है। एक तरफ से इनको चलाया जाएगा और दस से पंद्रह दिन के अंदर हम रोड की मरम्मत कर लेंगे।
ये थे संभागीय कमिश्नर जैन साहब, जिनका साफ तौर से कहना था कि आज से हमने वहाँ पर निर्माण कार्य प्रारंभ कर दिया है। हम फिलहाल हैवी ट्रैफिक को रोकने जा रहे हैं जिससे सड़क का निर्माण कार्य तेज़ी से किया जाके नियत समय में हमने एक समय निर्धारित किया है, हम अपने उस निर्धारित समय पर सड़क बना लेंगे जिससे कि वह सड़क फिर से आवागमन लायक हो जाए।